शिक्षण कार्य में आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन। कक्षा सप्तमी, विषय विज्ञान। पिछले दो वीडियो में हमने अम्ल एवं क्षार के बारे में अध्ययन किया। पाठ से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को अपन इस वीडियो में हल करेंगे। प्रश्न क्रमांक एक, अम्ल और क्षारों के बीच अंतर बताइए। अम्ल एवं क्षार के बीच में अंतर क्या होते हैं वो अपन को लिखने हैं। अम्ल जो होता है वो स्वाद में खट्टा होता है, क्षार कड़वा होता है। अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल करते हैं, क्षार नीले लाल लिटमस पत्र को नीला करते हैं। अम्ल जल में वियोजित होकर हाइड्रोजन आयन देते हैं, जबकि क्षार जल में वियोजित होकर OH आयन देते हैं। अम्ल छूने पर चीकने नहीं होते, क्षार छूने पर चीकने होते हैं। अम्ल मिथाइल ऑरेंज के घोल को गुलाबी कर देते हैं, क्षार गुलाबी से नीला कर देते हैं। अम्ल फिनोप्थेलिन को गुलाबी नहीं बनाते, जबकि क्षार गुलाबी बनाते हैं। ये छह बिंदु जो हैं ये अम्ल एवं क्षार के बीच में अंतर है। प्रश्न क्रमांक दो, अनेक घरेलू उत्पादक जैसे खिड़की साफ करने के मार्जकों आदि में अमोनिया पाया जाता है। ये लाल लिटमस को नीला करते हैं, इनकी प्रकृति क्या होगी? तो इनकी जो प्रकृति है, लाल को नीला कर रहे हैं इसलिए ये क्षारीय होंगे, क्योंकि क्षार ही लाल लिटमस पत्र को नीला करता है और ये छूने पर छूने पर साबुन की तरह चिकने होते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन, उस स्रोत का नाम बताइए जिससे लिटमस विलयन को प्राप्त किया जाता है। इस विलयन का क्या उपयोग है? लिटमस विलयनों का स्रोत लाइकेन या सेक होते हैं। इससे अम्ल और क्षार की पहचान की जा सकती है। लिटमस हैं वो लाइकेनों से प्राप्त होते हैं और इनका उपयोग है वो अम्ल या क्षार की पहचान करने में किया जाता है। प्रश्न क्रमांक चार, क्या आसुत जल अम्लीय, क्षारकीय, उदासीन होता है? आप इनकी पुष्टि कैसे करेंगे?
आसुत जल है वो उदासीन होता है, क्योंकि इसमें नीला या लाल लिटमस पत्र डालने पर इसमें कोई रंग परिवर्तन नहीं होता है। यही उदासीन माध्यम या विलयन की पहचान है। कहने का मतलब ये हुआ कि उदासीन जल लेंगे, उसमें पहले नीले लिटमस पत्र पर जाँच करेंगे, बाद में लाल लिटमस में उसमें कोई अभिक्रिया नहीं होगी। इसका मतलब आसुत जल उदासीन प्रकृति का होता है। उदासीनीकरण के प्रक्रम को एक उदाहरण देते हुए समझाइए। उदासीनीकरण प्रक्रम को समझाना है, यानी अम्ल व क्षार अभिक्रिया करके लवण और पानी बनाते हैं, जिससे उदासीनीकरण कहते हैं। अम्ल और क्षार दोनों को आपस में एक ही बर्तन में मिला दिए जाएँगे तो वो एक दूसरे के गुणों को नष्ट करेंगे और लवण का निर्माण करेंगे और जल का निर्माण करेंगे। जैसे नमक अम्ल और सोडियम हाइड्रोक्साइड। नमक अम्ल किसे कहेंगे? HCl। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी ये क्षार है, इसके साथ अभिक्रिया करेगा तो लवण लवण क्या बनेगा? सोडियम क्लोराइड यानी NaCl बनेगा, वह जल का निर्माण होगा। इस अभिक्रिया में ऊष्मा भी विमुक्त होगी। प्रश्न क्रमांक छह, निम्नलिखित कथन यदि सत्य है टी और एफ लगाना, सत्य है तो टी और यदि गलत है तो एफ लगाना। जैसे नाइट्रिक अम्ल लाल लिटमस को नीला करता है, देखो अम्ल है तो वो लाल को नीला नहीं करेगा, नीले को लाल करेगा, इसलिए ये गलत है तो एफ लगा दिया। सोडियम हाइड्रोक्साइड ये क्षार है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो ये कह रहा है कि नीले को लाल करेगा, नहीं करेगा क्योंकि ये क्षार है, इसलिए एफ असत्य है। सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक दूसरे को उदासीन करके लवण एवं जल बनाते हैं। देखो सोडियम हाइड्रोक्साइड है NaOH, ये क्षार है और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl ये अम्ल है, तो एक दूसरे के गुणों को क्षार और अम्ल है, एक दूसरे गुणों को नष्ट कर देंगे और क्या बनाएँगे, लवण और जल बनाएँगे, तो सत्य है, इसलिए टी। सूचक वह पदार्थ है जो अम्ल या क्षारीय विलयनों में भिन्न रंग दिखाता है। सूचक अम्ल एवं क्षार की पहचान करने के लिए होते हैं, तो सत्य है। दंत क्षय यानी दांतों के अंदर क्षय होना, क्षति होना, क्षार की उपस्थिति के कारण होता है, तो अम्ल की उपस्थिति के कारण दांतों की क्षति होती है, न कि क्षार की, इसलिए ये गलत है। प्रश्न क्रमांक सात, दोरजी के रेस्टोरेंट में शीतल यानी मृदुल पेय की कुछ बोतलें रखी हुई है, लेकिन दुर्भाग्य से वे चिन्हित नहीं है। उसे ग्राहक की मांग के अनुसार पेय परोसने हैं। एक ग्राहक अम्लीय पेय पदार्थ चाहता है, दूसरा क्षारीय और तीसरा उदासीन पेय चाहता है। तो दोरजी यह कैसे तय करेगा कि कौन सी बोतल किस ग्राहक को देनी है? यानी उसके शीतल पेय पदार्थ तो है, परंतु अम्ल, क्षार या उदासीन ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है, तो उन बोतलों का वो चयन कैसे करेगा?
तो तीनों पेय की बोतलों में से तीन अलग अलग बीकरों में कुछ बूंदें डाल देते हैं। तीनों में बारीक बारीक से नीला लिटमस पत्र डालते हैं। जिस बीकर के पेय में नीला लिटमस लाल हो जाता है, वह अम्लीय है। उस पेय वाली बोतल को अलग कर देते हैं। शेष बची दो बीकरों में प्रत्येक में लाल लिटमस डालते हैं। उसमें से जो नीला हो जाता है, वह क्षारीय है और जो शेष बचता है, वह उदासीन है। इस प्रकार से हम उनकी पहचान कर सकते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ, समझाइए ऐसा क्यों होता है? है ना, क, प्रश्न क्रमांक आठ का क, जब आप अति अम्लता से पीड़ित हैं तो प्रति अम्ल की गोली क्यों लेते हैं? तो ताकि प्रति अम्ल की गोली अम्ल के साथ अभिक्रिया करके उसे उदासीन बना देती है और उत्पन्न पीड़ा बंद हो जाती है। इसलिए अपन प्रति अम्ल की, जैसे पेट के अंदर एसिडिटी होती है तो अपन इनो लेते हैं, तो पेट में एसिडिटी किसके कारण हुई? एच सी एल अम्ल के कारण हुई, तो ऊपर से इनो लिया, वो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, तो वो एक दूसरे के गुणों को नष्ट करेगा और लवण बना देगा, यानी अम्लता की मात्रा को कंट्रोल किया जा सकता है क्षार डालकर। दूसरा है, जब चींटी काटती हैं तो त्वचा में कैलेमाइन का विलयन लगाया जाता है। चींटी चींटी के अपन डंक में अपन को पता है कि फॉर्मिक अम्ल होता है, तो कैमाइल है वो एक क्षार है, इसलिए उसको लगाया जाता है। तो चींटी के डंक में फॉर्मिक अम्ल होता है और कैमेल क्षार प्रकृति का है। उदासीन प्रक्रिया के लिए जहां पर चींटी ने डंक लगाया है, कैमाइन के विलयन को रगड़ा जाता है। परिणाम स्वरूप फॉर्मिक अम्ल का कष्टदायी प्रभाव क्या हो जाता है? समाप्त है। ग, कारखानों के अपशिष्ट को जलाशय में बहाने से पहले उसे उदासीन किया जाता है। तो कारखानों के जलाशय में बहाने से पूर्व उदासीन किया जाता है क्योंकि अपशिष्ट में अम्लीय पदार्थ मिश्रित होते हैं जो जल में मिलकर उसे अम्लीय बना देते हैं। इस कारण जलीय जीवों का जीवन पर प्रभावित होता है। उसके अंदर जल के अंदर जो अपशिष्ट पदार्थ यदि डालेंगे तो अपशिष्ट पदार्थ के अंदर क्या था? अम्ल, तो वो जलीय जीव उनके ऊपर दुष्प्रभाव पड़ेगा। मछलियाँ वगैरह जो भी है, पौधे हैं, ये मर सकते हैं। इसके कारण उनको है जो पहले से उदासीन किया जाता है। प्रश्न क्रमांक नौ, आपको तीन द्रव्य दिए गए तीन द्रव्य दिए गए हैं, उनमें से एक हाइड्रोक्लोरिक है, दूसरा सोडियम हाइड्रोक्साइड है, तीसरा शक्कर का विलयन है। आप हल्दी के सूचक का उपयोग करते हुए इनकी पहचान करना है।
तीनों द्रवों को तीन अलग अलग परखनली में लेंगे। सबसे पहले सबसे पहले तीनों परखनलियों में हल्दी पत्र की पट्टियाँ डाल देंगे। एक परखनली में हल्दी पत्र का रंग लाल भूरा हो जाता है, अतः वह परखनली में सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये क्षार की पहचान है। जबकि इसी परखनली में से अन्य दो परखनलियों में थोड़ा थोड़ा विलयन डाला। हम देखते हैं कि एक परखनली में से लाल भूरे रंग के विलयन का रंग क्या हो जाता है, गायब, जबकि दूसरी परखनली के विलयन में ऐसा नहीं होता है। लाल भूरा रंग गायब होने वाला विलयन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, जबकि तीसरी परखनली में शक्कर का विलय विद्यमान है। जब दो की पहचान हो जाएगी तो तीसरे में शक्कर का विलयन है। प्रश्न क्रमांक दस, नीले लिटमस पत्र को एक विलयन में डुबोया गया, यह नीला ही रहता है, विलयन की प्रकृति क्या है? नीले लिटमस पत्र को विलयन में डुबोया गया है और यह नीला ही रहता है, इसका अर्थ यह है कि यह विलयन कैसा है, उदासीन है। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़ेंगे और उसमें से सही क्या है इसका चुनाव करना है। अम्ल एवं क्षार दोनों सभी सूचकों के रंग में परिवर्तित करते, दोनों नहीं करते। यदि कोई सूचक अम्ल के साथ रंग परिवर्तन कर देता है तो वह क्षार के साथ रंग परिवर्तन नहीं करेगा। यह कह रहा है यदि कोई सूचक अम्ल के साथ रंग परिवर्तन कर देता है तो वह क्षार के साथ परिवर्तित नहीं करेगा, ऐसा भी नहीं है। यदि कोई सूचक क्षार के साथ रंग परिवर्तन करता है अम्ल के साथ रंग परिवर्तन नहीं करेगा। चौथा जो है घ, अम्ल और क्षार में रंग परिवर्तन सूचक के प्रकार पर निर्भर करता है। तो लिखे हुए वाक्यों में से कौन सा वाक्य सही है? तो चारों सही है या दूसरे ऑप्शन में दे रखा है क, तीसरे तीसरे में दे रखा है, दूसरे में दे रखा है क और घ, तीसरे में दे रखा है ख और ग, ग, और चौथा है वो केवल घ। तो यहाँ पर उत्तर जो होगा वो अपना केवल घ होगा। अम्ल एवं क्षार में रंग परिवर्तन सूचक के प्रकार पर निर्भर करता है।